Laser hair reduction क्या है, laser बालों पे कैसे काम करता है, किस एज के बाद हम laser hair reduction करवा सकते हैं एंड इसके क्या रिस्क और Side Effects हैं। सबसे पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि laser एक्चुअली होता क्या है। laser, जैसे हम अपने आसपास white light देखते हैं, उसमें बहुत सारी wavelength मिलके एक white light reflect करती है। उसमें से अगर हम एक wavelength को निकाल के उसकी एक beam बना दें, that is laser. इसी तरह से अलग-अलग laser अलग-अलग कंडीशंस पे वर्क करती है। कई lasers pigmentation पे वर्क करती हैं, कई आपके hair removal के लिए होती हैं, कई acne scar को रिमूव करने में हेल्प करती हैं, कई tattoo removal के लिए हेल्प करती हैं। Laser hair reduction हम किसी भी शरीर के हिस्से पे करवा सकते हैं। ये एक India का safe technology है। इसको करने से पहले हम उस एरिया पे रेजर करते हैं जिससे हम उस लेयर के हेयर को रिमूव कर देते हैं। Then उस पर हम laser shots रिफ्लेक्ट करते हैं। मेनली India में Diode laser यूज़ किया जाता है, जो कि एक सेफेस्ट technology है। ये lasers हेयर के रूट्स में जाके हीट में कन्वर्ट होती हैं, then hair की रूट को डैमेज कर देती हैं। laser करने से पहले हम cooling gel अप्लाई करते हैं, जिससे बर्न होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। फिर भी कई पेशेंट्स की स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है या कुछ एरियाज ऐसे होते हैं जो सेंसिटिव होते हैं, उस पर हम एस्थेटिक नंबिंग क्रीम अप्लाई करते हैं। laser हेयर पर कैसे काम करता है? हेयर के तीन साइकिल्स होते हैं और laser उनमें से दो साइकिल्स पर काम करता है, anagen and telogen. Anagen cycle में आपका हेयर ग्रोथ फेज में होता है, जिसमें बाल बहुत ज़्यादा डेंस होते हैं, एंड टेलोजन साइकिल में हेयर की ग्रोथ स्टॉप हो जाती है एंड ये laser hair reduction आपके एनाजन साइकिल को टेलोजन साइकिल में कन्वर्ट करता है। मतलब आपके जो बाल डेंस होते हैं, घने होते हैं, हार्ड होते हैं, वो आपके बेबी सॉफ्ट हेयर में कन्वर्ट हो जाते हैं with the help of laser. Laser hair removal कौन-कौन करवा सकता है? Laser hair removal India का सेफेस्ट टेक्निक है। पंद्रह साल की उम्र के बाद ये कोई भी करवा सकता है। ये कॉस्मेटिक पर्पस से ही नहीं बल्कि मेडिकल पर्पस से भी करवाया जाता है। मेडिकली अगर हम बात करें तो ये thyroid, PCOD, hormonal imbalance mainly जो फीमेल्स में होते हैं, एंड मेल्स की अगर मैं बात करूं तो मेल्स में पाइलोनाइडल साइनस करके एक बीमारी है जिसमें लोअर बैक के हेयर बहुत ज़्यादा डेंस हो जाते हैं, उसमें हमारे अल्सर्स फॉर्मेशन हो जाती है। उन केसेस में भी ये laser hair reduction काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। क्या laser hair reduction करवाने से परमानेंटली बाल चले जाते हैं? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। नाम से ही अगर हम समझ पा रहे हैं laser hair reduction, laser hair reduction मतलब आपके जो हमने पहले भी बात की एनोजन साइकिल को टेलोजन साइकिल में कन्वर्ट करता है। मतलब आपके जो डेंस हेयर होते हैं, थिक हेयर होते हैं, वो आपके बेबी सॉफ्ट हो जाते हैं। मतलब हाँ, परमानेंटली आपके थिक हेयर नहीं आते हैं, बेबी सॉफ्ट आपको छोटे छोटे हेयर्स बेबी सॉफ्ट आएंगे जो कि आप उसको सिक्स मंथ में या वन ईयर में सिटिंग्स लेके मैनेज कर सकते हो। अभी हम बात करते हैं laser hair reduction के रिस्क और Side Effects की। Laser hair reduction काफ़ी सेफ टेक्निक है अगर इसे प्रॉपर तरीके से किया जाए। इसको करने के बाद माइल्ड इरिटेशन, माइल्ड रेडनेस और बम्प्स हो सकते हैं जो कुछ टाइम के बाद, एक दो दिन के बाद खुद ही ऑटोमेटिकली ठीक हो जाते हैं। राइट मशीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना ज़रूरी है और एक अच्छे डॉक्टर के सुपरविज़न में करवाना ज़रूरी है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो इसको लाइक, कमेंट एंड शेयर करिए। Thank you.